हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं Applied Physics सेकेंड में प्रकाश के परावर्तन एवं अपवर्तन के बारे में। तो देखिए, जो प्रकाश का परावर्तन होता है और जो अपवर्तन होता है, इससे आपके पाँच नंबर के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी होते हैं। तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट होगी, आप लोग लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिए, इस टॉपिक को अच्छे से समझिए और आपके एग्जाम होंगे तो आएगा तो आप लोग पूरे विस्तार से लिखिएगा। तो आइए प्रारंभ करते हैं, देखते हैं प्रकाश का परावर्तन होता क्या है, इसके कौन-कौन से नियम हैं। जैसे देखिए, प्रकाश का परावर्तन अर्थात आप लोग कह सकते हैं reflection of light, reflection of light. देखिए, कोई पॉलिशदार यहाँ पर जैसे कोई चिकना तल है, देखिए यहाँ पर बना हुआ है एम वन और एम टू, कोई पॉलिशदार या चिकना तल है। जब इस पर हम प्रकाश को गिर, मतलब गिराते हैं, मतलब जब प्रकाश किसी पॉलिशदार या चिकने तल पर गिरता है, मान लीजिए प्रकाश जो है वह इस पर गिर रहा है, तो उसका अधिकांश भाग उसी माध्यम में वापस लौट जाता है। मतलब जान लीजिए अगर यही आपका कोई पॉलिशदार चिकना तल है, यही तो है, इस पे प्रकाश गिर रहा है मान लीजिए ऐसे, तो इस प्रकार से वह उसी दिशा में वापस लौट जाता है। इसको हम क्या कहते हैं, इसी को ही प्रकाश का हम लोग परावर्तन कहते हैं। आप लोग चित्र के माध्यम से समझिएगा, ठीक। कि देखिए प्रकाश जो है ए से बी तक, कहाँ से, ए से बी, देखिए आपतित किरण इसे कहते हैं, ए से बी यह इस पे गिर रहा है, ठीक। और फिर यह परावर्तित होकर किससे, बी से सी यह परावर्तित हो जा रही है। तो यही जो घटना रहती है ना, यही आपका प्रकाश का परावर्तन होता है। और इस पर कोई मान लीजिए अगर हम अविलंब खींच लें, एन जिसे बोलते हैं, जिसे हम लोग क्या बोल सकते हैं, एन, मतलब इसे नॉर्मल, अविलंब को नॉर्मल बोलते हैं इंग्लिश में। परावर्तित रिफ्लेक्टेड रे हो गया, परावर्तित किरण, एंड आपतित किरण इंसिडेंट रे, ठीक। तो आप लोग इसे समझ लीजिए फिर से एक बार कि कोई प्रकाश है, अगर वह किसी चिकना तल है उस पर गिरता है, तो उसका जो अधिकांश भाग रहता है वह रिफ्लेक्ट हो जाता है उसी मीडियम में, उसी माध्यम में, ठीक। तो वही प्रकाश का परावर्तन होता है। तो इसके कुछ रूल्स भी हैं, उसको भी हम देखते हैं। देखिए जो प्रकाश का परावर्तन होता है इसके दो रूल दिए गए हैं, दो नियम हैं। पहला है आपतन बिंदु, आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब, ये जो होते हैं वो एक ही तल पर स्थित होते हैं। तो आइए चित्र के माध्यम से समझते हैं। जैसे देखिए सब एक ही तल में है, देखिए परावर्तित किरण एक ही तल में, कहाँ पर, बिंदु बी, और अभिलंब जो है वो भी आपका बिंदु बी, और आपतित किरण जो है वो भी आपका बिंदु बी, और आपतन बिंदु जो है वह बिंदु बी पर है ही। तो पहला रूल ये कहा कि आपतित किरण, परावर्तित किरण, आपतन कोण और अभिलंब, मतलब आपतित किरण, परावर्तित किरण, अभिलंब और आपतन बिंदु जो है एक ही तल में होते हैं, फर्स्ट रूल ये कहता है। सेकंड ये है जो परावर्तन कोण आर रहता है, परावर्तन कोण अभी चित्र में बता दे रहे हैं, जो आर है वह सदैव आपतन कोण जिसे आई कहते हैं उसके बराबर होता है। ठीक, तो आपतन कोण जो है परावर्तन कोण, आपतन कोण का मतलब आपका होता है एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड परावर्तन कोण जो होता है वह एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, यह जो होता है वह हमेशा बराबर होता है। चित्र में देखिए यहाँ पर आपको आई दिख रहा है, आपतन कोण देखिए यहाँ पर आई है और परावर्तन कोण यहाँ पर आर है, ये दोनों हमेशा बराबर होते हैं। तो ये हो गया आपका क्या, प्रकाश के परावर्तन का रूल। देखिए जब क्वेश्चन पूछा जाएगा तो दो नंबर में पूछ सकता है कि प्रकाश के परावर्तन के नियम लिखिए, तो दो नियम थे, आप लोग केवल नियम ही लिखेंगे। और अगर विस्तार में पूछेगा तो पूछेगा प्रकाश का परावर्तन का नियम क्या होता है और अपवर्तन का नियम क्या होता है, तो यह पाँच नंबर में पूछेगा। तो ये हो गया प्रकाश का परावर्तन। अपवर्तन भी देख लेते हैं। प्रकाश का अपवर्तन मतलब Refraction of Light, उसमें रिफ्लेक्शन था, इसमें रिफ्रैक्शन है। तो देखिए इसमें माध्यम की आवश्यकता होती है, जैसे आप लोग जानते हैं प्रकाश को चलने के लिए इसी माध्यम की आवश्यकता होती है। ठीक, तो देखिए जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, जैसे देखिए माध्यम फर्स्ट आपका ये है और सेकंड माध्यम आपका ये है, तो जब फर्स्ट माध्यम से जाती है तो वह अपने मार्ग से सीधा न जाकर थोड़ा सा विचलित हो जाती है। देखिए इसे इसकी रास्ता रास्ता इसका ये था, लेकिन वो थोड़ा झुक गई नीचे की तरफ। ठीक, तो पहले समझ लेते हैं पूरा। देखिए जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, मान लीजिए यही है आपका माध्यम फर्स्ट है और माध्यम सेकंड है, तो यहाँ से चलती है फर्स्ट माध्यम से, तो सेकंड माध्यम में वह जब जाती है तो वह इसका रास्ता ये था, लेकिन यहाँ पर न जाकर वह थोड़ा सा झुक जाती है। मतलब जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रही है तो अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। इसी को ही हम प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। इतना आप लोग समझ गए होंगे। और देखिए कुछ रूल्स भी हैं। जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वह विलंब की ओर झुकती है। ठीक, तो देखिए जब यह आपका विरल माध्यम, देखिए आपका यह विरल माध्यम है तो, और विरल मतलब दूर दूर, और ये जो है सघन है, ठीक, ये आपका सघन है, तो इसमें जब जाती है तो देखिए वह अभिलंब की ओर झुक रही है, झुक रही है ना, अभिलंब तो आपका यही है, अभिलंब आपका यही तो है, अभिलंब आपका यही है, और किरण आ रही है विरल माध्यम से और कहाँ हो जा रही है, सघन माध्यम में पहुँच रही है, तो अभिलंब जो है आपका खड़ा जो लाइन है उसकी तरफ यह क्या कर रही है, झुक जा रही है। और फिर सेकंड क्या है, और यह सघन माध्यम से जब विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है। देखिए, जब फिर वह यहाँ से जाएगी सघन से, सघन से उसमें जाएगी तो क्या करेगी, अभिलंब से वह दूर भागने की कोशिश करेगी। तो इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा, जब भी आपको पूछे तो ये पूरा लिखिएगा। क्या, जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है, और जब सघन से विरल में जाती है तो अभिलंब से दूर हटती है। इसे ध्यान में रख लीजिएगा। और इसका परिभाषा हो गया क्या, जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में, हमने अभी आपको बताया माध्यम का चित्र बनाकर उसमें जब जाती है तो अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, मतलब वह रास्ते से चेंज हो जाती है, उसी को प्रकाश का हम अपवर्तन कहते हैं। इसके भी कुछ रूल्स दिए गए हैं, उसको भी हम देखते हैं। चित्र या चित्र आप लोग बना लीजिएगा, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बना देंगे तो नंबर अच्छा मिल जाएगा। देखिए माध्यम फर्स्ट है और माध्यम सेकंड है। आपतित किरण आपकी यहाँ से आ रही है और आपतन कोण आपको हमेशा आई बताया था हमने, इंसिडेंस एंड यह माध्यम सेकंड है, यहाँ से अपवर्तित किरण है, कोण यहाँ से आर बन रहा है, जिसे आप लोग एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बोल सकते हैं, ठीक, रिफ्लेक्शन बोल सकते हैं। माध्यम वन को एन वन से और माध्यम टू को एन टू से रिप्रेजेंट किए हैं, आप लोग इतना बना लीजिए। इसके भी देखिए दो रूल्स हैं, अपवर्तन के भी दो नियम बताए गए हैं, अपवर्तन के भी दो नियम बताए गए थे। पहला था क्या, आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में आपतन बिंदु पर स्थित होते हैं। ध्यान रखिएगा, आपतित किरण, अपवर्तित किरण एवं अभिलंब तीनों जो होते हैं एक ही तल में स्थित होते हैं। कहाँ पर, आपतन बिंदु पर। तो आइए चित्र में देख लेते हैं कहाँ है हमारे। देखिए आपतित किरण यहाँ पर, ठीक, अभिलंब भी आपका यहीं पर आ रहा है और अपवर्तित किरण भी यहीं पर आ रही है। किस पे, कोई बिंदु मान लीजिए ए पर, और यही आपतन बिंदु है। तो प्रथम रूल ये हो गया, आपतित किरण, अभिलंब, अपवर्तित किरण तीनों एक ही तल स्थित होते हैं। कहाँ पर, आपतन बिंदु, ये आपतन बिंदु यानी ए पर। सेकंड रूल ये है, एक निश्चित तरंग दैर्ध्य के लिए जो आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात होता है वह नियत रहता है। मतलब कोई निश्चित तरंग दैर्ध्य ले लीजिए, मतलब आप कुछ कुछ भी मान सकते हैं, उसके लिए जो साइन, अब ज्या का मतलब हो गया साइन, साइन हो गया, ठीक। इस तो आपतन कोण की ज्या मतलब आपतन कोण की ज्या मतलब साइन आई हो गया, आई हो गया, और अपवर्तन कोण की ज्या मतलब साइन आर हो गया।
बराबर क्या होता है, एक हमें नियतांक प्राप्त होता है, मतलब इनका जो अनुपात रहता है वह नियत रहता है। किसके लिए, एक निश्चित तरंग दैर्ध्य के लिए। तो इसको पढ़ लीजिएगा, इसे हम स्नेल का रूल भी बोलते हैं। एग्जाम में आपके पूछता है एक नंबर में स्नेल का नियम लिखिए। तो यही हो गया आपका sine I upon sine R बराबर नियतांक बोल सकते हैं, या N two upon N one, मतलब हर माध्यम के लिए नियत रहता है पर एक निश्चित तरंग दैर्ध्य के लिए। ठीक दोस्तों, हम आशा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे और यहाँ से आपके पाँच नंबर बन जाएंगे अगर आप लोग तैयारी अच्छे से किए रहेंगे तो। और इसकी जो अन्य पीछे की वीडियो आई हुई थी फर्स्ट चैप्टर के, उसमें भी आपको हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक बताया था और भी जो क्वेश्चंस बचे हुए हैं उन सबको भी बताया जाएगा और आपके एग्ज़ाम टाइम में कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज भी दे दी जाएगी, जिसे पढ़कर आप लोग आसानी से एग्ज़ाम बीट कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। कुछ भी डाउट हो तो कमेंट कर कर ज़रूर बताइए और प्लेलिस्ट में जाकर सभी सब्जेक्ट आप लोग पढ़ सकते हैं, प्लेलिस्ट बना दी गई है तो आप लोग सभी क्वेश्चंस वहां से मैथ के भी पा सकते हैं, अन्य जो सब्जेक्ट हैं उसके भी सब्जेक्ट आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से हम नेक्स्ट वीडियो में।